जय हिंद दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज हम लोग tally prime में pos यानी पॉइंट ऑफ सेल्स पे वर्क कैसे करते हैं, ये चीज़ आज हम लोग सीखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग पॉइंट ऑफ सेल्स में, जैसा कि पॉइंट ऑफ सेल्स में एक्चुअली में होता क्या है कि जब सामान कोई हम लोग बेचते हैं तो वो कैश ही नहीं लेकर के अलग-अलग तरीके से हम लोग पेमेंट को एक्सेप्ट करते हैं। तो वो पेमेंट हम लोग गिफ्ट से ले सकते हैं, चेक से ले सकते हैं यानी बैंक के थ्रू, या फिर हम लोग ट्रांसफ़र करवा सकते हैं, या फिर कैश में ले सकते हैं। तो ये अलग-अलग अगर आप पैसा ये एक्सेप्टेड कर रहे हैं तो उसका एंट्री हम लोग tally prime में कैसे करेंगे, इसके लिए हमें पॉइंट ऑफ सेल्स की यूज़ पड़ती है। तो चलिए आज हम लोग पॉइंट ऑफ सेल्स पे वर्क करेंगे। हमें एजुकेशनल मोड पे जा कर के और एक कंपनी बना लेनी है दोस्तों tally prime में। तो यहाँ से क्रिएट कंपनी में जाना है और बिल्कुल नए तरीके से हम बता रहा हूँ ताकि आपको अच्छा से समझ में आ जाए। हम एबीसी नाम से यहाँ पे एक दोस्तों कंपनी बना ले रहे हैं, इंडिया और बिहार का। यहाँ से इंडिया सेलेक्ट कर लिए, बिहार, और एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब दोस्तों आपको जीएसटी पे वर्क करना है तो यहाँ से आपको जीएसटी का एक ऑप्शन दिखेगा, इस ऑप्शन को यस कर लीजिएगा। यहाँ से हम स्टेट बिहार रख लेते हैं और जीएसटी नंबर हम डाल देते हैं और इंटर करके एक्सेप्ट कर देना, और कोई चेंजिंग नहीं करनी है। अब दोस्तों अगला काम क्या करना है, आपको कुछ लेजर्स बनाने हैं। लेजर बनाने के लिए आपको यहाँ से क्रिएट में जाना है, फिर यहाँ से लेजर को सेलेक्ट करना है और लेजर बनाना है दोस्तों आपको यहाँ से परचेस का। इंटर करेंगे, ये अंडर जाएगा आपका परचेज अकाउंट में। इंटर करेंगे, नॉट अप्लीकेबल और जीएसटी अप्लीकेबल डिटेल्स को यस कर लेते हैं। डिस्क्रिप्शन में हम यहाँ पे गुड्स टाइप कर लेते हैं, एचएसएन कोड में छोड़ देते हैं यहाँ पे, और nature of transaction purchase taxable ले लेते हैं। फिर इंटर करेंगे, यहाँ से इंटर करने के बाद रेट जो है 18% पे वर्क कर रहे हैं तो इंटीग्रेटेड टैक्स 18%, सेंट्रल 9, स्टेट 9, और यहाँ से टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स लेंगे और इंटर करके हम एक्सेप्ट करा देते हैं। उसके बाद दोस्तों एक लेजर बनेगा इनपुट सीजीएसटी का 9%। इंटर करेंगे दोस्तों तो ये जाएगा आपका ड्यूटीज एंड टैक्सेस में, तो यहाँ से ड्यूटीज एंड टैक्सेस सेलेक्ट करना है। टाइप जो हो जाएगा वो जीएसटी हो जाएगा और यहाँ से हमें सीजीएसटी सेंटर लेना है, परसेंटेज 9% कैलकुलेट करना है, राउंडिंग मेथड हो जाएगा आपका नॉर्मल राउंडिंग और इंटर करके एक्सेप्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों एक बनेगा आपका input S G S T at the rate of nine percent. Enter करेंगे, ये भी ड्यूटीज एंड टैक्सेस में जाएगा। यहाँ से जीएसटी सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं, परसेंटेज 9% होगा और राउंडिंग मेथड यहाँ से नॉर्मल राउंडिंग और इंटर करके हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब दोस्तों ये परचेज करके पहले हम रख लेते हैं, उसके बाद में हम सेल्स के लिए काम करेंगे। फिर से हमें क्रिएट में जाना होता है और यहाँ से पहले यूनिट्स डिसाइड करना है, तो हमें एक पीस बना लेना है यूनिट्स में, formal name P I E C E होगा और इंटर करके हम यहाँ से एक्सेप्ट कर लेते हैं और कोई चेंजिंग नहीं करेंगे।
उसके बाद दोस्तों एस्केप से हम बैक जाएंगे और स्टॉक आइटम बनाएंगे। स्टॉक आइटम में हम बना लेते हैं दोस्तों एक J A C K E T jacket का, ये अंडर प्राइमरी में डालते हैं और यूनिट इसका पीस डालते हैं। जीएसटी अप्लीकेबल कर देते हैं, डिटेल्स यहाँ से यस कर देते हैं, डिस्क्रिप्शन में गुड्स लिख देना है, एचएसएन कोड जो जैकेट का है वो डाल देना है, कैलकुलेशन टाइप ऑन वैल्यू रहेगा, टैक्सेबिलिटी दोस्तों यहाँ से टैक्सेबल रखना है। 18% पे काम कर रहे हैं तो 18% इंटीग्रेटेड, जिसमें सेंट्रल 9%, स्टेट 9%, केस 0%, टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स लेना है और इंटर करके आपको एक्सेप्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों एस्केप से बैक जाना है और परचेज करने के लिए जाना है अकाउंटिंग वाउचर में, इंटर प्रेस करना है। परचेज का शॉर्टकट की होता है दोस्तों F9, या फिर यहाँ से F9 प्रेस कीजिएगा, ये परचेज हो जाएगा। invoice नंबर डालेंगे, डेट डालेंगे, पार्टीज नेम हम यहाँ से कैश डाल लेते हैं और इंटर करके आगे बढ़ेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से हम परचेज का लेजर डाल लेते हैं, लेजर परचेज का नेम ऑफ आइटम में जैकेट डाल लेते हैं और 100 पीस खरीदारी कर लेते हैं और 9000 के रेट से इंटर करेंगे। और यहाँ पे इनपुट सी जी एस टी नौ परसेंट चार्ज कर देंगे और इनपुट S G S T नौ परसेंट चार्ज कर देंगे। ये तो दोस्तों परचेज की बात हो गई। यहाँ से अगर बिल प्रिंट करना है ई बिल तो यस कर लेते हैं और इंटर करके आगे बढ़ते हैं, नरेशन लिख करके और एक्सेप्ट कर देते हैं। तो दोस्तों ये परचेज की बात हो गई, लेकिन मुझे point of sales पे काम करना है। अब तो ये परचेज करके 1000 पीस मैंने स्टॉक में रख लिया, लेकिन इसको जो मुझे सेल्स करना है वो पीओएस में करना है, तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा। तो चलिए दोस्तों एस्केप से हम बैक जाते हैं। अब आपको करना क्या होगा, यहाँ से जाना है दोस्तों आपको क्रिएट ऑप्शन में और जाना है वाउचर टाइप में, इंटर करना है। यहाँ पे दोस्तों एक वाउचर बनाना होगा पीओएस का, जिसको point of sale invoice बोलते हैं, तो pos invoice का इंटर करेंगे। ये अंडर चला जाएगा आपका दोस्तों सेल्स अकाउंट में, तो यहाँ से हम सेल्स अकाउंट को सेलेक्ट कर लेते हैं। ये रहा आपका सेल्स अकाउंट, इंटर करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे और कोई चेंजिंग नहीं करनी है, इंटर करके आपको आगे बढ़ना है। और ये प्रिंटिंग जो वाउचर आफ्टर सेविंग का ऑप्शन है इसको यस कर देंगे। इससे क्या होगा कि प्रिंट जो होगा उससे पहले ये सेव हो जाएगा। और यहाँ पे जो है यूज ऑफ पॉइंट इनवॉइसिंग इसको यस करेंगे। और उसके बाद मैसेज में हम देना चाहते हैं थैंक्स, तो T H A N K S thanks. और आउटपुट मैसेज में एक देना चाहते हैं विजिट अगेन, अगेन इंटर करेंगे दोस्तों। डिफ़ॉल्ट प्रिंट टाइटल रहने देंगे, जो है वो रहेगा invoice करके इंटर करेंगे। उसके बाद ये डिक्लेरेशन में कुछ नहीं डालना है और यहाँ पे डालना है पीओएस, इंटर करना है। अब दोस्तों यहाँ पे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको ध्यान से समझना है क्योंकि ये पैसा लेने का अलग-अलग जो आपका तरीका है यहीं पे आपको सेट करना है। अब यहाँ पे वाउचर पूछ रहा है यानी गिफ्ट वाउचर, तो ये नॉट अप्लीकेबल है, तो यहाँ पे आपको अल्ट सी करना है और एक गिफ्ट वाउचर बना लेना है, G I F T gift voucher, gift के नाम से ही बना लेते हैं हम यहाँ पे। ये जाएगा आपका सन्ड्री डेटर्स में, इंटर करना है, बिल बाय बिल नो कर लेना है और इंटर करके एक्सेप्ट कर देना है। अब दूसरा है दोस्तों क्रेडिट डेबिट कार्ड पेमेंट, तो आपका जो है कार्ड पेमेंट बैंक के थ्रू लीजिएगा, तो अल्ट सी करना है और यहाँ पे एक बैंक का लेजर बना लेना है। बैंक कोई भी अगर मान लिया जाए अगर बैंक आपके पास हो एसबीआई तो आप टाइप भी कर सकते हैं जो बैंक हो उसका नाम। ये अंडर चला जाएगा आपका बैंक अकाउंट में, यहाँ से सेलेक्ट करना है बैंक अकाउंट, अकाउंट नंबर अगर डालना है तो डाल सकते हैं, आईएफएससी कोड अगर डालना हो तो यहाँ से हम डाल सकते हैं। इंटर करेंगे दोस्तों, इंटर करने के बाद स्विफ्ट कोड भी डालना है तो डाल सकते हैं, अदरवाइज आप आगे बढ़िएगा और इसको एक्सेप्ट करा देते हैं। अब चेक या डीडी से लेते हैं तो वो भी आपका बैंक का ही होगा, तो सेम डाल देते हैं एसबीआई बैंक यानी बैंक एसबीआई। कैश तो ऑलरेडी कैश में होता है तो कैश डाल लेते हैं। लेजर यहाँ पे दोस्तों ये क्रिएट करना होगा सेल्स का, तो क्रिएट पे क्लिक करेंगे और एक लेजर बनाएंगे हम यहाँ पे सेल्स का। ये अंडर जाएगा दोस्तों आपका सेल्स अकाउंट में, तो यहाँ से सेल्स अकाउंट को सेलेक्ट करेंगे। टाइप ऑफ लेजर आपका नॉट अप्लीकेबल रहेगा, जीएसटी अप्लीकेबल रहेगा, डिटेल्स यस रहेगा, डिस्क्रिप्शंस में गुड्स रहेगा, इंटर करेंगे। एचएसएन कोड एक डाल लेना है और ये नेचर ट्रांजैक्शंस नॉट अप्लीकेबल रहेगा, सॉरी यहाँ से सेल्स टैक्सेबल इंटर करेंगे। और ये जो है कि 18% पे काम कर रहे हो तो 18%, सेंट्रल 9%, स्टेट 9% इंटर करेंगे। टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स होगा और इंटर करके हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब ये दोस्तों set alter tax class no रहेगा, ऑप्शंस 100% रहेंगे और ये ओवरराइड ऑप्शंस नो रहेगा। अब यहाँ पे लेजर डालना है आपको दोस्तों सी जी एस टी और एस जी एस टी, तो अल्ट सी करके और आपको बनाना है output C G S T at the rate of 9%। Enter करना है दोस्तों। ये अंडर जाएगा आपका ड्यूटीज एंड टैक्सेस में, तो यहाँ से ड्यूटीज एंड टैक्सेस को सेलेक्ट करना है, यहाँ से जीएसटी सेलेक्ट करना है, यहाँ से सी है तो सेंट्रल परसेंटेज 9, राउंडिंग मेथड नॉर्मल राउंडिंग और इंटर करके एक्सेप्ट कर देना है। इंटर करना है दोस्तों, फिर अल्ट सी करना है और बनाना है output S G S T at the rate of 9%। Enter करना है दोस्तों, ये भी ड्यूटीज एंड टैक्सेस जीएसटी और यहाँ से लेना है स्टेट टैक्स 9%, राउंडिंग मेथड नॉर्मल राउंडिंग और इंटर करके एक्सेप्ट कर देना है। फिर इंटर करना है दोस्तों, इंटर करके अगर आप राउंड ऑफ भी लगाना चाहते हैं तो अल्ट सी करके यहीं पे राउंड ऑफ का भी लेजर बना लीजिए राउंड ऑफ इंटर करेंगे, ये जाएगा आपका इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज या इनकम में भी डाल सकते हैं, एक्सपेंसेज ही कर देते हैं। ये नॉट अप्लीकेबल, नॉट अप्लीकेबल और एक्सेप्टेड। अब यहाँ पे दोस्तों राउंड ऑफ का कैलकुलेशन पूछेगा कि कैलकुलेशन कैसे करना है, तो एज टोटल अमाउंट राउंडिंग, मतलब टोटल अमाउंट जो जोड़ के आएगा उस पर राउंडिंग करना है, ठीक है। यहाँ से नॉट अप्लीकेबल, ये आपका राउंडिंग लिस्ट मेथड जो है वो नॉर्मल राउंडिंग, और एक रुपया से लिमिट जो है राउंडिंग करेगा, वन दे देना है और यस रखना है और एक्सेप्ट कर देना है। अब दोस्तों आपको बैक जाना है। अब आप पीओएस पे आसानी से काम कर सकते हैं, इसके लिए अकाउंटिंग वाउचर में जाना है, इंटर करना है। सेल्स खोलने के लिए यहाँ से एफ पे प्रेस कीजिएगा तो पीओएस वाउचर्स के लिए यहाँ पे आपको ऑप्शन देंगे, तो पीओएस invoice सेलेक्ट करना है और क्लास में भी पीओएस सेलेक्ट कर लेना है और इंटर करना है। अब यहाँ पे पार्टी नेम अगर किसी व्यक्ति का नाम डालना चाहते हैं जिससे आप बेच रहे हैं तो क्रिएट में जाएंगे और उसका नाम डालेंगे, जैसे मान लिया जाए सुनील, सुनील कुमार, इंटर करेंगे, ये अंडर जाएगा सन्ड्री डेटर्स में, इंटर करेंगे, बिल बाय बिल नो रहेगा और इंटर करके हम सुनील का लेजर एक्सेप्ट करा देते हैं। उसके बाद इंटर करने के बाद फिर से हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब सामान का नाम यहाँ से जैकेट है, बाय डिफ़ॉल्ट दोस्तों एक पीस यहाँ लिया हुआ है, अगर मान लीजिए मुझे दस पीस बेचना है तो हम यहाँ से बैक करके दस पीस डाल देते हैं। रेट है ट्वेल्व थाउजेंड, बारह हज़ार का डाल देते हैं और इंटर करेंगे दोस्तों तो ये देखिए सब कुछ ऑटोमेटिक हो गया। लेकिन यहाँ पे राउंड ऑफ का ये पता नहीं चल रहा आपको, बिकॉज रेट तो ये सीधा सीधा है, थोड़ा सा मुझे रेट में चेंजिंग करना होगा, जैसे बारह हज़ार और पॉइंट तैंतीस पैसा कर देते हैं, इंटर करेंगे तो ये आपको राउंड ऑफ भी यहाँ पे समझ में आ जाएगा। ये दस पैसा जो है वो राउंड ऑफ कर लिया है। अब पैसा जो दोस्तों लेना है वह कैसे लेना है, यानी ये पैसा टोटल मुझे एक चार एक छः जीरो चार रुपया लेना है, तो इसको हम कैसे लेंगे, तो ये राउंड ऑफ में हो गया, ये पैसा लेने में भी आपको दिक्कत नहीं होगा। अब यहाँ पे गिफ्ट वाउचर में अगर मान लिया जाए कोई मुझे पेमेंट कर रहा है पचास हज़ार, तो पचास हज़ार हम गिफ्ट से ले लेते हैं। अब इक्यानवे हज़ार पेमेंट करना है तो बैंक से हम कर दिए सपोज बीस हज़ार, बीस हज़ार, कार्ड नंबर डाल देते हैं जिस कार्ड से हम पेमेंट कर रहे हैं, इंटर करेंगे। चेक से पेमेंट कर दिए सपोज पच्चीस हज़ार, वन टू थ्री पच्चीस हज़ार, और ये बैंक का नाम डाल देते हैं जो भी बैंक है आपका, तो एस बी आई है तो यहाँ पे डाल देते हैं एस बी आई बैंक से हम पेमेंट कर रहे हैं, मतलब पेमेंट ले रहे हैं, चेक ले रहे हैं एस बी आई बैंक का, जो कि चेक नंबर इतना है, और छियालीस हज़ार छः सौ चार रुपया बच रहा है, तो मान लिया जाए छियालीस हज़ार नहीं हम सैंतालीस हज़ार ही पेमेंट कर रहे हैं, वन टू थ्री, तो वो मुझे सैंतालीस हज़ार कैश दे दिया, तो मुझे वापस करना होगा तीन सौ छियानवे रुपया। यहाँ पे बैलेंस दिखा रहा है तीन सौ छियानवे, हम वापस कर देंगे। नरेशन टाइप करेंगे B E I N G S O L D sold, और इंटर करके हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब दोस्तों प्रिंट के लिए पूछेगा तो ये प्रीव्यू हम पहले आपको दिखा देते हैं। दोस्तों प्रीव्यू कुछ इस तरह का आपका दिखेगा, देखिए यहाँ से आपका जैकेट का ये बिल बना आपका दस पीस, इस एच एस एन कोड इतना रहा, रेट इतना रहा और अमाउंट ये रहा। Output C G S T S G S T ये आया और ये टोटल चीज़ रहेगा यहाँ पे। और ये सारे चीज़ यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं, जिसमें बैलेंस तीन सौ छियानवे वापस करना है, चेक से कितना लिए, कार्ड से कितना लिए, ये सारे चीज़, कार्ड नंबर कितने हैं, आपका चेक नंबर कितना है, सारा कुछ। और नीचे थैंक्स विजिट अगेन ये मैसेज दे देगा, ए बी सी आपकी कंपनी है। तो ये दोस्तों आपका बिल ऑलरेडी प्रिंट हो चुका है। अब इसको आपको क्या करना है, सेट कर लेना है। अब यहाँ से प्रिंट ऑप्शन का कमांड देंगे दोस्तों तो ये आपका क्या हो जाएगा, प्रिंट आउट हो जाएगा। अदरवाइज आपको प्रिंट का ऑप्शन आपको यहाँ पे तो नहीं दे रहा है, यहाँ पे भी दे रहा है दोस्तों। प्रिंट कर दीजिएगा तो डायरेक्टली यहाँ से भी प्रिंट हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से हम लोग tally prime में आप पीओएस पे काम करते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह का वीडियो आपको हमेशा मिलते रहेगा। तब तक के लिए take care, have a nice day, bye bye, thank you.